हलो गैज़ आप सबी सात्यों का सौगता है अपके अपनी यूटूब चैनल टॉपर सिंट पर तो डेली की तरह हम लोग आज भी मौनिंग अपडेट लेकर आए हैं जितनी भी इंपोर्टन अपडेट आज की विदिन न्यूज पेपर में आईए उस सारी सारी अपडेट हम आप सबी लों का हम बता दें कि 30 जून तक आप सबी लों का जो है एक्जामनेशन फॉर्म भरा जाना था बीएड और एमेड वाले चात्यों का लेकिन अब जो है आप सबी लों की जो डेट है उसको विस्ताइत कर दिया गया है और अब जो है आप अपना जो फॉर्म है वो अब आपका अगस्त के महीने में ही जो है संभव होता नजर आ रहा है बाकी इसके बारे में जो भी सूचना मुझे मिलेगी वो सारी चीजे मैं आप से विलों को बताऊंगा लेकिन एक बात ये बिल्कुल confirm है कि अगर 10 दिन आपका एक्जामरेशन फॉर्म पीछे हुआ है तो परिक्षा भी कम से कम आपकी 10 दिन और पीछे होगी यानि कि अगर जुलाई के लाश्ट में होने वाली थी तो कम से कम अबमान की चलिए कि वो आपकी परिक्षा अगस्त के महीने में ही होगी चलिए वहीं पर हम बात करते हैं अपनी अगली अपडेट को लेकर के तो अगल लाग, 6 लाग, 7 लाग फॉर्म पड़ते थे, सरकारी कॉलेज तो छोड़ी ये प्राइबेट के लिए ज़ोए काप जद्दो जाहत करनी पड़ती थी, लेकिन आज जो है वही डेलेट कोर्स जो है अपनी साक बचाने पर जुटा हुआ है और उसमें कोई भी एडमिसन लेना नहीं चाह रहा है आप सभी लोग को हम बता दें आज जो एक न्यूज पेपर दैनिक जागरण में अपडेट निकल कराई है कि पांच दिन से डेलेड में प्रिबेश को 47,000 आवेदन आपको हम बता दें कि 15 जून से जो है इसमें आवेदन शुरू हुआ है और आज तक बचा है इस पांच दिन में उम्मीद आए कि अगर 47,000 आवेदन हो जाते हैं तो मान के चली कि 94,000 इसमें और आवेदन होंगे जो कि बहुत मुस्किल है कि 5 दिन में 47,000 हो अगर 17 दिन में सिर्फ 47,000 लोगों ने लिया है यहां पर जो आवेदन किया तो 5 दिन में 47,000 जार त तब ही हम लेंगे नहीं तो नहीं लेंगे ऐसे पिछली बार भी हुआ था एक लाग सत्राजार फार्म पड़ा था लेकिन सिर्फ एड्मिसन जो है सिर्फ 99.000 लोगों ने लिया था पिछली बार एक लाग सत्राजार फार्म तो पड़ गया था अब की बार तो एक लाग सत्रा कम हो रहा है वो डेलिट करना ही नहीं चाह रहे हैं वही पर जो और छात्रे वो बीर्ड की तरफ रुक कर रहे हैं बीर्ड की तरफ रुक करने के दो तीन रीजन है एक तो अभी वो प्रैमरी यानि प्रात्विंग सिक्चाख भरती में वो सामिल है दूसरा सबसे बड़ा जिटी या एल्टी ग्रेड या किसी भी की जो है वेकिंसी आ रही है जिसमें बीर्ड वाले अप्लाई करें फिर चाहे वो बी यो की भरती की उना हो खंड सिक्चा अधिकारी की उना हो इसी लिए चात जो है अब वो डेलिड को छोड़कर अब सीधा बीर्ड की तरफ रुक तो यहाँ पर पहले हम अपडेट को पढ़ लेते हैं यहाँ पर लिखा है कि बेसिक सिक्चा परसत के बिद्यालों में सिक्चा भरती के लिए अनिवार डिप्लोमा इलिवेंटरी एजुकेशन में प्रवेश की इस्थिती चिंता जनक है आवेदन के लिए अब पांच दिन आवेदन लेना शुरू किया अन्तिमति 6 जुलाई निर्धारी तरह सुल्क 7 जुलाई तक जमा किया जा सकेगा प्यनपी सच्चु ने बताया कि प्रदेश के चाचट जिला सिक्चा है और अभी 3 से 4 दिन में कितना एडमिसन होगा ये तो आगे ही पता चलेगा ये कल का डा कितने लोग इसमें आवेदन लेते हैं उसके बाद इसकी काउंसलिंग होगी काउंसलिंग में देखते हैं कितने लोग भाग लेते हैं वैसे भी आप ये मान की चलिए कि जितने लोग यहां पर आवेदन करेंगे उसके आधा ही लोग यहां पर एडमिसन लेते हैं तो यहां दिमोटिवेट हो गए हैं और वो एडमीसर नहीं करवाना चाते हैं वो एक लाख रुपए नहीं फूकना चाते हैं वो डेलेट की तरफ इसलिए वो डेलेट को छोड़कर बेड की तरफ जा रहे हैं कि अगर प्रात्मिक सिक्षक भरती नहीं आएगी तो कम से कम TGT भरती तो आवेधन भी जो है आज 2 जुलाई से जो है शुरू हो जाएगा अगर आप इच्छुक हैं तो आप जाकर आवेधन कर सकते हैं प्रिंसिपल पद के लिए 2000 रुपे फीस रखिए PGT के लिए 1800 TGT के लिए 1500 SCST और PH के लिए 0 रुपे फीस है यहाँ पर आप देख सकते हैं तो आप देख सकते हैं चलिए वहीं पर हम बात करते हैं अगली अपडेट के बारे में तो फ्री टेबलेट और स्मार्टफोन जिसको लेकर करके कल जो है सपा के अध्यक्ष अध्यक्ष आपने उन्चासमें जनम दिन के मौके पर पार्टी मुक्याले में UP वोड के हाई स्कूल में इंटर्मीडिट के सीज पाच अस्थान प्राप्त करने वाले चात चात्रों को लैपटाप दे कर सम्मानित किया अकले ने कहा कि हमाई सरकार नहीं है इसलिए कुछ ही चात्रों को लैपटाप दे पा रहे हैं लेप्टाप मिलने वाले चाथ चात्रहों में दसमी के टापर, कानपूर के प्रिंस पटेल, किरन कुसवा, पलक अवस्ती, नैंसी बर्मा, प्रांसी दुबेदी, आस्ता सिंग, एक्तावर्मा, अर्तो स्रिवस्तो और अनकेश सर्मा सामिलते, इंटरमीडियर के टापर में भ काफी ज्यादा स्डिलो भी हो गया है, बहुत सारे चात्रहनां जो बार-बार ये कहनी हैं कि मुझे कम मिलेगा, हाला कि जिस हिसाब से 1 करोंड लोगों को टेबलेट मिलने वाला था, उस हिसाब से 1 करोंड अभी तक और स्मार्टपुन मिला भी नहीं है, और साथी साथ यो जब्दी से सरकार जो इस काम पे तेजी लाए तब ही थोड़ा सा काम बनेगा ठीक है चलिए अगली अपडेट यहाँ पर आईए 13 जिलों के लिए अग्निवीरों की भरती 20 अक्टूबर से अग्निपत योजना के तर्थल सेना में लखनूँ सहित 13 जिलों के लिए अग्निव प्रसासन और पुलिस के संपर करने के बाद अपने पूर्व के कैलेंडर में आंसिक दबदलाओ करके नई तिति जारी कर दिये तो 13 जिलों में अब भरती हो सके हैं कि सामिल सेना भरतीव कार्यालाय लखनों के अंतरगत आने वले लखनों 12 बंक्य उन्नाव कानपूर देहा वो अपनी तारी करते नहें सभी लोग जाएं और अपनी जभरती में भाग लें अपना सपना जो आर्मी में जाने का उसको आप पूरा करें देश हित्मे राश्ट हित्मे जो है आप देश की सेवा करें तो फिलाल के लिए आज इतनी सारी अपडेट थी अगर आपको वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ तब तक के लिए खुश रही है मस रही है जय हिन जय भारत